तो अभी हम लोग बात करेंगे, अगर गुरु और चंद्रमा की युति आपके चार्ट में सप्तम भाव में बन रही हो तो इस युति के किस प्रकार के परिणाम आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं। देखिए, वास्तव में अगर Jupiter अच्छा हो और चंद्रमा भी अच्छी स्थिति में हो सप्तम भाव में, तो ये कंजक्शन आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। ये कंजक्शन को हम जैसे कि गजकेसरी योग बोलते हैं, अगर ये कर्क राशि में बन रहा हो तो बहुत ही बेहतर होगा। अब इस कंजक्शन में जितना ज़्यादा दूरी होगी इनके बीच में, उतना ही ज़्यादा बृहस्पति का प्रभाव ज़्यादा बढ़ेगा यहाँ पे, और चंद्रमा का प्रभाव भी हालांकि रहेगा। तो ये जो सप्तम भाव है वो आपका दूसरे लोगों से कनेक्शन का, पार्टनरशिप का है। तो ऐसे में जो जीवन साथी है आपका, जीवन साथी के साथ तो आपकी पार्टनरशिप इंपॉर्टेंट होती होती है, साथ में आपको ये कंजक्शन मुख्य रूप से लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा कनेक्ट होने से या लोगों के साथ पार्टनरशिप करने से, लोगों के साथ अपना बिहेव आगे बढ़ाने से, लोगों के साथ संबंध, नए संबंध स्थापित करने से, नए लोगों को अपने साथ जोड़ने से फ़ायदा देगा। तो ऐसे जातकों को हमेशा अपने जीवन में अगर वो कोई भी काम कर रहे हैं, विशेषकर अगर वो कोई बिजनेस कर रहे हैं, तो उसमें हमेशा एक साझेदारी करनी चाहिए। लेकिन कभी-कभी ये कंजक्शन आपको इतना ज़्यादा उदार भी बना देता है जिस वजह से आपका लोग फ़ायदा उठा लेते हैं, और इवन आपका जीवन साथी भी ऐसा कर सकता है आपके साथ। अगर यहाँ पर किसी Rahu जैसे ग्रह की दृष्टि हो या मंगल जैसे ग्रह की दृष्टि हो तो ऐसा हो सकता है। अब जो गुरु यहाँ पर हैं, गुरु का अच्छा होना यहाँ जरूरी है। गुरु अगर अच्छे होंगे तो आप अपने ज्ञान का बहुत ही बेहतर उपयोग कर पाएंगे दूसरों के लिए। अब ये भाव दूसरों का है तो दूसरे लोग जो आपको ट्रीट करेंगे वो एक अच्छा इंसान के रूप में ट्रीट करेंगे, एक विद्वान के रूप में आपको ट्रीट करेंगे, एक बहुत नॉलेजेबल पर्सन के रूप में हम कह सकते हैं, एक बुद्धिमान और विवेकशील व्यक्ति के रूप में आपको ट्रीट किया जाएगा। तो आपकी रेपुटेशन बढ़ने के बहुत ज़्यादा चांसेज हैं, आपको सोशली फेम मिल सकता है इस कंजक्शन की वजह से। लेकिन आपका जो कुछ हद तक जो इस कंजक्शन की वजह से जो नुकसान होता है वो यही होता है कि दूसरे लोग आपको सीधा समझकर आपका फ़ायदा उठाने की कोशिश ज़रूर करते हैं। तो यहाँ आपको अपने ज्ञान का बहुत बेहतरीन इस्तेमाल करना चाहिए और थोड़ा सा चतुराई से आपको काम लेना चाहिए दूसरे लोगों के साथ। अब बहुत बार ऐसा होगा जब आपका जीवन साथी भी कभी-कभी ऐसा कर लेगा आपके साथ, और जीवन साथी के साथ जितना ज़्यादा आप इमोशनली अटैच होंगे इस कंजक्शन की वजह से, उतना ही ज़्यादा वो आपका फ़ायदा उठा सकता है। हालांकि जीवन साथी अपने, अ, अपने जो नेचर है उसके दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा होगा आपके साथ, वो तालमेल बिठा के ही चलेगा, सामंजस्य आप और आपके जीवन साथी में काफ़ी अच्छा होगा। लेकिन आप जितना कम इमोशनली अटैच अपने पार्टनर से होंगे उतना ही अच्छा है। साथ ही साथ आप कोई भी मान लीजिए काम कर रहे हैं, किसी भी काम में आप अपने पार्टनर को जितना ज़्यादा इन्वॉल्व करेंगे और अच्छे तरीके से अपने विवेक को यूज़ करेंगे उतना बेहतर रहेगा।
अब मुख्य रूप से ये कंजक्शन जब 7th house में बन रहा है तो ऐसे में आप अपने नॉलेज को दूसरों के साथ शेयर करना हमेशा पसंद करेंगे। तो आप भले ही अपने जीवन साथी को गाइड कर रहे हैं या किसी दूसरे व्यक्ति को गाइड कर रहे हैं, तो आप में एक सलाह देने की अच्छी क्षमता हम कह सकते हैं, या किसी को भी आगे गाइड करने लाइफ में पॉजिटिव रूप से किसी को आगे बढ़ाने के लिए आप अच्छा योगदान दे सकते हैं। तो आप अपने जीवन में लोगों की लाइफ में कुछ ना कुछ वैल्यू अवश्य ऐड करेंगे इस कंजक्शन की वजह से। लेकिन आप क्योंकि बहुत ही ज़्यादा उदार और विनम्र हो जाते हैं तो इस वजह से लोग आपका फ़ायदा भी अवश्य ही उठाएंगे, ये बात आपको ध्यान रखनी होगी। अब ये कंजक्शन जब बन रहा हो तो आपको ये भी देखना पड़ेगा कि इसमें बृहस्पति कौन से भाव का स्वामी है और चंद्रमा कौन से भाव का स्वामी है। देखिए, जब ये कंजक्शन आपके 7th house में है तो मैरिज के बाद आपके जीवन में एक बहुत ही अच्छा ट्रांसफॉर्मेशन, एक बहुत पॉजिटिव ट्रांसफॉर्मेशन भाग्य के मामले में कहें या आपको सपोर्ट के मामले में कहें, ये आने वाला है आपके जीवन में। और इस कंजक्शन की वजह से कहीं ना कहीं आपका जो ट्रैवलिंग के मौके आपको जीवन में काफ़ी ज़्यादा मिलेंगे। और इवन ऐसा भी हो सकता है कि आप अपनी मैरिज के बाद बहुत बार विदेश यात्रा करें या कोई ऐसी यात्रा करें जिसमें आप समुद्र को पार कर रहे हैं, समुद्र पार ये जो यात्रा है वायुयान के द्वारा वो आप करेंगे। इसके अलावा कभी-कभी इस कंजक्शन में अगर Jupiter अच्छी स्थिति में नहीं है तो आपका जीवन साथी है वो किसी भी प्रकार की बीमारियों से पीड़ित हो सकता है और जीवन साथी के साथ जो इमोशनल अटैचमेंट और फिजिकल जो अटैचमेंट है वो कभी-कभी कम होती जाती है समय के साथ साथ। तो इसमें आपको ये देखना पड़ेगा Jupiter यहाँ कितना स्ट्रॉन्ग है। अगर Jupiter यहाँ अच्छा नहीं है तो फिर जीवन साथी की हेल्थ को लेके कुछ इश्यूज हो सकते हैं, जैसे कि आपका जीवन साथी अक्सर बीमार रहता हो, उसको डाइजेशन सिस्टम से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो, उसको कुछ हद तक मोटापा या बहुत ज़्यादा वजन का बढ़ना ऐसा हो सकता है। आपका जीवन साथी कभी-कभी वो जिद्दी भी होगा। लेकिन देखिए, जब भी चंद्रमा साथ आ जाते हैं तो यहाँ पर अब बृहस्पति है वो चंद्रमा के गुणों को भी बढ़ाने का काम करेगा और बृहस्पति खुद भी इस भाव को एक्सपांड करने का काम करेगा। एक्सपांशन का कारक बृहस्पति है ही। इस वजह से आपका जो जीवन साथी होगा काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिव होगा और ये कंजक्शन आपको भी ज़्यादातर क्रिएटिव बनाएगा। इसके अलावा आपका जीवन साथी थोड़ा सा सनकी मिजाज का हम कह सकते हैं या बहुत ज़्यादा मूडी मिजाज का वो हो सकता है। इस कंजक्शन की वजह से जीवन साथी हमेशा आपको सपोर्ट करने में विश्वास रखेगा और आपके साथ तालमेल बिठाकर रखना चाहेगा। अगर इस कंजक्शन पर किसी भी इस प्रकार के ग्रह की दृष्टि पड़ रही है, जैसे शनि या मंगल की दृष्टि पड़ रही है या Rahu की दृष्टि पड़ रही है, तो आपको प्रॉब्लम्स आएंगी जीवन साथी के साथ तालमेल बिठाने में और आपको इवन आपके साथ बहुत ज़्यादा धोखा हो सकता है अगर आप कोई बिजनेस वगैरह कर रहे हैं उस मामले में। तो यहाँ पे आपको यही सबसे ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। जब भी ये कंजक्शन बन रहा है थोड़ा सा आपको एडजस्ट करके चलना पड़ेगा और बहुत ज़्यादा अपना बिहेव दूसरों को विनम्र दिखाने के बजाय थोड़ा सा आपको टाइट रहना पड़ेगा।
अब ये जब कंजक्शन बन रहा है 7th house में, तो बहुत बार आपके जीवन में ऐसा होगा जब आप बहुत सारे निर्णय अपने इमोशनल स्टेटस से प्रभावित होकर या आपका जो माइंड का इमोशनल स्टेट है उससे प्रभावित होकर ले लेंगे। इस वजह से कभी-कभी आपको कुछ निर्णयों में ऐसी संभावना देखने को मिल सकती है जहां पर आप अपना कुछ खो देते हैं और दूसरों का ज़्यादातर फायदा कर देते हैं। ऐसा जातक किसी के लिए भी हमेशा कोई बुरी बात नहीं सोचेगा। ऐसे जातकों का जीवन बहुत ज़्यादा सकारात्मक और उनको जीवन में काफ़ी ज़्यादा सुख मिलने की संभावना रहती है। ऐसे जातकों की हेल्प हर कोई करना चाहेगा, लेकिन आपसे लेना भी हर कोई हेल्प चाहेगा मुख्य रूप से जीवन में हमेशा के लिए। तो ऐसे में आप जब खुद दूसरे की हेल्प कर रहे हैं और आप एक किसी दूसरे से हेल्प ले रहे हैं, उसमें बहुत बड़ा फ़र्क हो जाएगा कि आप अगर किसी की हेल्प कर रहे हैं तो तन मन धन से आप उसका साथ दे रहे हैं और हो सकता है दूसरा आपका इस तरह से साथ ना दे। तो थोड़ा सा इस बात पे फोकस करके चलें। अब हम बात करें तो आपका जो जीवन साथी होगा काफ़ी ज़्यादा कल्पना शक्ति वाला होगा। बहुत ज़्यादा कल्पना शक्ति वाला होने की वजह से वो बहुत सारी बातें आपके साथ शेयर करना पसंद करेगा और अपनी इवन वो हर बात आपके साथ शेयर करेगा, अपने मन की बातें वो आपसे शेयर करेगा। और यही एक इस कंजक्शन का जो मुख्य प्रभाव है आपके जीवन पे रहेगा। और ऐसे में जितना ज़्यादा आप दूसरे अच्छे लोगों को, पॉजिटिव लोगों को या विद्वान लोगों को अपने जीवन में इन्वॉल्व करते हैं या अपने साथ किसी भी काम में शामिल करते हैं तो आपको ज़्यादा अच्छा रहता है। इसके अलावा आपका जो जीवन साथी होगा वो कुछ क्रिएटिव वर्क्स में हो सकता है, जैसे कि वो एक अच्छा नाटककार, एक अच्छा कहानीकार, बहुत अच्छा लेखक हो सकता है, बहुत अच्छा एडवाइज़र हो सकता है, बहुत अच्छा शिक्षक हो सकता है। इसके अलावा आपका जीवन साथी से आपको कुछ हद तक भूमि वगैरह से फ़ायदा हो सकता है, ज़मीन जायदाद का फ़ायदा हो सकता है जीवन साथी के द्वारा। और अगर आप कोई ऐसा भूमि खरीदते अपने जीवन साथी के साथ मिलकर जिसमें आप दोनों की साझेदारी हो, आपने दोनों ने मिलकर खरीदा हो, तो वो एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन हम कह सकते हैं आपके लिए फ्यूचर में आने वाले समय के लिए। बट यहाँ पर देखिए चंद्रमा कितना ज़्यादा क्लोज है बृहस्पति के, और चंद्रमा कौन-कौन से भावों का स्वामी है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर चंद्रमा तीसरे भाव का स्वामी है तो आपको जीवन साथी के साथ यात्रा करने का ज़्यादा मौका मिलेगा। आपका जीवन साथी यात्रा करना बहुत ज़्यादा पसंद करेगा और हो सकता है कि आपका जो जीवन साथी उसका माइंड स्टेबल ना हो। अब जब आप अपने जीवन साथी के साथ जीवन यापन कर रहे हैं और ये कंजक्शन आपके बन रहे हैं तो जीवन साथी हमेशा आपसे सपोर्ट लेना चाहेगा। जितना अच्छा सपोर्ट आप उनको देंगे उतना बेहतर है। तो मुख्य रूप से ये, ये जो कंजक्शन है आपकी लाइफ में बहुत सारी चीज़ों को ऐड करेगा, जैसे कि आपको जीवन साथी के साथ रहते हुए या किसी के साथ पार्टनरशिप करते हुए, किसी को अपने साथ किसी काम में शामिल करते हुए ज़्यादातर इमोशनल जो सुख है वो मिलेगा। यानी आपको एक अच्छी संतुष्टि मिलेगी, एक अच्छा फीडबैक दूसरे से मिलेगा और साथ ही साथ आपको सहयोग मिल जाएगा बहुत जल्दी।
अब बात करें तो ऐसे जो जातक होते हैं मुख्य रूप से अच्छे सलाहकार या राजनीति में भी अगर वो जाएं या समाज कल्याण के दृष्टिकोण से भी अगर वो काम करें तो बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। वो हमेशा समाज को सही दिशा में आगे बढ़ाने के लिए काम कर सकते हैं। वो अपना ज्ञान का बहुत बेहतर उपयोग कर सकते हैं किसी दूसरे व्यक्ति की सहायता करने के लिए। तो इस वजह से ऐसे जातक अगर समाज कल्याण से संबंधित कोई भी काम करें या कोई ऐसी संस्था में काम करें तो बहुत बेहतर रहेगा। इन जातकों को विदेश भ्रमण के और विदेशी कंपनियों में भी काम करने के बहुत सारे अच्छे मौके मिलते हैं। तो ऐसे जातकों की जो रेपुटेशन है वो शादी के बाद तो बढ़ती ही बढ़ती है, लेकिन शादी से पहले भी इन लोगों को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट रहता है दूसरे लोगों से और आपकी रेपुटेशन एक बहुत ही अच्छे जेंटलमैन के रूप में या एक बहुत अच्छे विद्वान के रूप में देखने को मिल सकती है। ये कंजक्शन आपको जीवन में सारे सुख साधन देगा, लेकिन Jupiter और मून का यहाँ पर अच्छा होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी जाकर आपको इस कंजक्शन का बेहतर परिणाम मिल सकता है। अब देखिए यहाँ पर बृहस्पति क्या वक्री तो नहीं है, ये आपको देखना पड़ेगा। अगर बृहस्पति वक्री है और फिर कौन सी राशि में यह वक्री है, 7th house का लॉर्ड कौन है, 7th house का लॉर्ड बैठा हुआ कहाँ पर है, वो सब देखना पड़ेगा आप लोगों को। तो इस प्रकार के कुछ रिजल्ट्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे जब भी बृहस्पति और चंद्रमा आपके 7th house में स्थित होंगे। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।